गर्मियों के दिन थे, शाम के समय एक बत्तक जील के पास ही पेड के नीचे अपने अंडे देने के लिए अच्छी जगह ढूंडी थी, उसने वहाँ पर पांच अंडे दिये, उसने देखा कि उसके पांच अंडों में से एक अंडा सबसे बहुत अलग था, जिसे देखर वह परेशान रहने लगी, उसने अंडों से बच्चों के बाहर आने तक का इंतजार किया, फिर एक सुबह उसके चार अंडों में से उसके चार ननहिम बच्चे बाहर आ गए, वो सभी बहुत सुन्दर और प्यारे थे, लेकिन उसके पांचवे अंडे से अभी तक बच्चा ब बच्चा निकला, बच्च का यह बच्चे अपने बाकी के चारों भाईभनों से बहुत बड़ा और बच्चूरत था, यह देखर बच्च मा बहुत उदास हो गई, उसे उम्मीद थी कि शायद कुछ दिनों बाद वह बच्चूरत बच्च भी अपने भाईभनों की तरह था, वह बच्चूरत बच्च का बच्चा बहुत उदास रहने लगा, एक दिन जील में अपनी परच्चाई देखते हुए वह बच्चूरत बच्च का बच्चा सोचने लगा कि अगर उसने अपने परिवार को छोड़ दिया, तो वो सारे बहुत खुश हो जाएं, वह किस किसी दूसरे जंगल में चला जाएगा। यही सोचकर वह किसी घने जंगल में चला गया। जल्द ही सर्दियों के दिन आ गए। हर तरफ बर्फ की बारिश हो रही थी। बचसूरत बतक के बच्चे को ठंड लग रही थी। उसके पास खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं था वहां से वह एक बतक के परिवार के पास गया, उन्होंने उसे भगा दिया। फिर वो एक मुर्गी के घर गया, मुर्गी ने भी उसे चोंच मार कर भगा दिया। उसी रास्ते में उसे एक कुट्टे ने देखा, लेकिन कुट्टा भी उसे छोड़ कर चला गया। बतसूरत बतक उदास मन से सोचने लगा कि वह इतना बतसूरत है कि कुत्ता भी उसे नहीं खाना चाहता है। उदास होकर वह बतसूरत बतक का बच्चा फिर से जंगल जाने लगा। रास्ते में उसे एक किसान दिखाई दिया। वह किसान उस बदसूरत बद्तक को अपने घर ले गया। वहाँ पर उसे एक बिली परेशान करने लगी तो वह वहाँ से भी भाग गया और फिर से एक जंगल में रहने लगा। शर्म से उसने अपना सिर जुका लिया। तभी उसने नहीं के पानी में अपनी परचाई देखी और वह हैरान हो गया। उसने देखा अब वह बहुत बड़ा हो गया है और एक सुंदर राजहंस में बदल गया है। उसे यह एहसास हो गया कि वह एक हंस है तभी हा अपने बाक पहचान कर सकता है तभी वह अपने गुणों को पहचान कर अपने दुखों को दूर कर सकता है